हलो एवरिवन गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आई होप आप सब खुछ होंगे मस्त होंगे दुरस्त होंगे कावे अन ममा ब्लोग में आप सभी का स्वागत है तो अभी सुबा के बज़ रहे हैं च्छे और यहां पर मैं अपनी बनाने जा रहे हूं ग्रीन टी या फिर क अपने लिविंग रूम का डीप क्लीनिंग तो मतब्सक्राइब हो गई थी इस विज़े से मैंने यह वाली हल्दी डाल दी और बस एक गिलास पानी चड़ाएंगे तो जब वह आधा रहे जाए आदा कप आदा ग्लास तो बस उसको चान करके उसमें फिर डालेंगे का डीप क्लीनिंग तो मुझे मतलब अपना हॉल अच्छे से साफ करना ही था क्यूंकि घर से आया तो उसके बाद कोई सफाई हुई नहीं इधर हॉल की और वैसे भी अगर सफाई नहीं भी करो तो वैसे भी क्या मोटा मोटा मैंने आके कर लिया था लेकिन अच्छे से तो पूरा मैसी सा मिला मुझे तो इस वज़े से यह करना बहुत जरूरी था और जाले आले तो बहुत ज्यादा नहीं थे लेकिन हलके फुलके थे अगर उनको टाइम से नहीं अटाये गया तो फिर वहीं बढ़ जाते हैं इसलिए और ग्लास वगरा पर तो बहुत ज्यादा के लिए उसके बाद ये सारी चीजे हटा आके जाले और जाले साफ करने के बाद पिर इनको लगे हाथ सब चीजों को लगा दूगी और क्या हो रहा था नहीं यह मैंने पौट रेडिमेट नहीं यह घर पर ही बनाया था आप सबको पता है लेकिन इसकी हाइट थोड़ी सी तो मैंने अंदर से थोड़ा सा कागड डालके फिर मैंने इसमें प्लांटर डाला है तो फिर और अच्छा लग रहा है तो बस सब जगे की इस तरह सी पूरी अच्छी से जाले हटा लूगी और सुबा का भी ज्यादा टाइम नहीं हो रहा है क्योंकि बहुत जल्दी उठीती म है तो कुछ जीट लेना देना इस से क्या है बच्चों की हल्प मिल जाती तो काफी कुछ काम जो है इजी हो जाता है और मैं इस तरह से अपने काम को निप्टा लेती हूँ जल्दी सुबा उठके क्योंकि अगर देर में आप उटो न तो वो फूर्ती वो वो चीज नहीं र सरीर अलगी आपको रियक्ट करेगा बॉडी में अलगी देख रहे हैं यह फ्रेम कैसे मैंने परदा हटाया जल्दी जल्दी में उसी चक्कर में यह फ्रेम जो एकदम पूरा हिल गया मुझे तो लगा आज यह गनपती पपा का जो फ्रेम है यह पता नहीं गिर जाएगा कि क्या लेगिन खेर भगवान जी बच गये और उनको अच्छे से फिर मैंने लगा दिया सेफटी से और यहां पर मेरे पूरा टीवी बगएर सब अच्छे से क्लीन कर लूँगी और आज ना सोफा कवर भी सब मुझे दुलना है मतलब आज कहने का कपड़े भी बहुत जादा है डीप क्लीनिंग पूरी अच्छे से करनी है बहुत सारे काम है और मेंची रहना यह घर पर नहीं है तो मैं सारे काम अच्छे से निप्टा सकती हूं मुझे इतनी ज़्यादा है और यह घर पर रहते न तो बस वही पूरा सिर्फ खाना पीना यही रेगुलर वाला काम हो जैद नहीं हो पाता है तो आज मैंने सोचा कि आज में एक सारे काम करी डालू वो जरूरी है इसलिए तो चलिए इसके ओपर की पूरी केरलूंगी और इसके उपर ना इतनी ज्यादा मिटी निकली थी कि पूछ ए हुनी पतानी कहां से आती है पक्ते गरों में मिटी समझ मे नियाता मुझे तो यहां से सूफा वगरा हटाने के बाद पूरा अच्छे से और इतना जादा इसके नीचे सामान निकला है ना धेर तो ग्लासेज खिलाने बच्चों के और यही सब चीजे पैन पैंसिल पढ़ाई का सामान बस यही इसके सोफे के नीचे निकला है जो कि बच्चे मेरे डाल देते हैं और फिर उठाते नहीं है और जब सोफा आओ ना तब ही यह सब कुछ मिलता है मतलब एकदम काउमन हो गया है उसके बाद सोफा वगराने के बाद प बज़ रहें इतना सब करते करते मुझे तो उसके बाद बच्चों को लग गई है भूक और सबसे ज़्यादा सिवाय जो है चोटा है तो उसको दूद टाइम से चाहिए होता है लेकिन वह मैं दूद तैयार कर रही थी और वह वोल राता मुझे पीना है सरबत पीना है ममा म अपने लिए एक कप और बाकी बच्चों को दूद चॉकलेट वगेरा चॉकलेट सीरफ डाल के दूद दीआ टोस्टि खा लिया और वेजाप पी लिया तो ऐसे करके क्या बच्चों का थोड़ा सा पेट के लिए और बाकी यह करने के बाद फिर खाना वाना आराम से बनाऊ और यह देख रहे हैं, यह पूरा जो बेट सीट उगरा है, सब सिवाय ने पूरी निकाल के नीचे पेगी थी, तो वही मैंने अभी पूरी अच्छे से वो की है, भी चाही है, उसके बाद यहां अंदर बैट रूप में लगा लूँ ही जाडू, और बस यह महाराज जी उठे हैं, सोके और उठके ही पूरी बत्तमीजी करने लग जाते हैं, तो बस इनको मैं बोल रहे हैं कि जाओ सिवाय ब्रेस कर लो, तो बस फिर मेरी चाय जो है, मैं चड़ा के आ गई थी, तो चाय मेरी बन रही है, तब तक मैंने सोचा अंदर की जाडू लगा लूँ, मेरा काम इसी तरह से होता है, कि मैं चारो तरह मतलब ध्यान दे के काम करती हूँ, अगर क्या है ना, अगर खाले किचन में खड़े रहे के एक ही काम करो, तो फिर तो पूरा दिन निकल जाएगा, और ज्यादा काम हो भी नहीं पाते हैं, तो मैं तो अगर जाय बन रही है, तो मैं फ किचन के सारे नहीं, लेकिन हां कुछ जो खाली हो गए थे, नमगीन बिस्किट के दालों के तो उनको मैंने धुल के रात में रख दिया था, वो रात पर मैं अच्छे सूख गए, तो बस उनमें अब मैं भर दूँगी सामान, और क्या होता ना, फिर साम टाइम टाइम से ऐ अब मैं रेडी कर दे रहे हूं, यहां पे दूद, तो मेरी बेटियां भी दूद पीएंगी, और इनके ना, सर में लग गई है चोट, तो वही मैं देख रही हूं, और इसने क्या क्या है, खिड़की के ऊपर चड़के सीधे नीचे कूदा है, तो सर में लग गई चोट और आइबरो तक फट गई है, समझ लो, तो बैडमिंटन जो होता है ना, उसके उपर ही एक उदा तो बैडमिंटन पूरा लग गया है, इतना मतलब इतनी ज़्यादा सेतानी करता है, कि जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, उसके बाद यह मैं सोफा कवर काव्या रग गई थी, तो मैं लगा ही रही थी, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि सोफा थोड़ा सा गंदा हो रहा है, तो बस यहाँ पर थोड़ा सा हमने ले लिया है कॉलीन, और जिससे कि इसको अच्छे से खूब साफ कर देंगे, तो यह रैक सीन है, जित थोड़ा सा भी कपड़ा मारो ना, तो घर तो घर ही होता है, उसको हमें इस वर्ग बनाना है, हमें ही सुंदर रखना है, साफ साफ में वीमारिया नहीं आप आती है, तो किसी की भी, लेकिन अगर उस ही गर को, हमें साफ साफ कर लूगी और और तो यह भड़ा-पच से में गेट बगरा भी आप साफ कर लूगा और विडियो को सबसे पहले इंगए कर सकें तो यह आप देख रहे हैं टोकरी रखिए इसमें कुछ न कुछ मैं रखने के लिए लाई हूँ और अभी जब आगरा से लाई हूँ काना जी तब यह टोकरी लेकर कि यह आये थे बड़ी आ गई लेकिन तो फिर अभी मैंने सोचा कि चलो यूज में आ जाएगी और बस पोच अब जो को मैं सैंपू कराऊंगी उसके बाद थोड़े से कपड़े हैं जो कि मैं दुलूंगी और प्रेपने दूलने के बाद फिर मैं खुद नाओंगी और फिर मैं बनाओंगी खाना तो वीडियो कैसी लगी है मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा फिर हम मिलेंगे आप से अगले वीडियो में तब तक कि लिए बार